और बी जिन लोगों को जोडों से कट-कट की आवाजे आती हैं कंदा उखाने में, पैर अपने सामने रखने में, उपने से, उन लोगों को यह धान देना है, उनके बाडी में कैलिशियम काम है और यह खासका रता होता है, जब वायू दोश ज्यादा होता है, वात दोश जिनको ज्यादा होता है, बाडी में वायू ज्यादा हो, पेट में, खलकी खलकी सुलगती सुलगती वायू जिनके रहती शरीर में, शरीर वायू हो रहा है, जिनका शरीर खुश्क है, उन लोगों क तो आप चुना, चुना आपने सुना होगा पान वाले से मिल जाता है, तो पान वाले से आप ले छुना और उसको आप कि गेमों के दाने जितना आप ले लिया करें रोज़ाना कि दही में डालगर करके तो दुबा खाली पेड, हालका प्रूका कमीथा डालना हो तो प्रकु ना हो ले-लेते तीन महीना तीन मीना ले-लो एक मीना बन कर yeah यह घर DM की कमी हो जाय,तो उससे ही रोड़ हो जाते है、 की अधिकता हो जाय तो ंUDसे थोड़ी भास प्राउब्लम्स आता हुं तो इसलिए हर चीज को balance में लेना है उसकी overdose ना हो जाए इसलिए दो तीन मीने बाद बन करते हैं यह कारण होता है तो आप जब calcium यह चुना लेना शुरू करेंगे विदिन 15 देज पंधना दिन के अंदर आपको यह आज यानी बन हो जाए यह पकी बात है इसके इलावा अगर आपको लगे कि बहुत जादा problem है तो आप पीनट बटर ले सकते हैं पीनट बटर जो है मुंफली का जो निकाला हुआ होता है तो आप उसको एक चमज ले सकते हैं कभी भी दिन में लेकिन वो बेट थोड़ा बढ़ा सकता है इसलिए अगर आपको बेट इसका कुछ है यह आप नॉर्मल बेट से जादा ना पहले से ही तो आप ज्यादा बढ़ाएगा लेकिन कभी-कभी किसी का बढ़ा देता है फिर अगर आपको ऐसल लगे तो आप इसकी जगा पे हमारी वीडियो है दूगधा मृत दूगधा मृत में मैंने बताया है कि कैसे दूद में बदाम और खोट के पीने है वो उस वीडियो का नाम है दूगधा मृत आप दूगधा मृत भी ले ले लिया और बारा एक दूगधा मृत ले लिया तो दोनों से हराम हो देगा दोनों ना भी कर पाओ तो एक जो चूने वाला तो जरूर करो यह हर तरह की जोज आवाजियानी कम कर देगा